नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी को KHETI KI GYAN यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में Rallis India Ltd के Patang Insecticide के बारे में बात करने वाले हैं। तो आज मैं इस वीडियो में आपको इसके टेक्निकल से लेकर इसके कीमत तक पूरी डिटेल्स जानकारी देने वाला हूं। तो कृपया वीडियो को अंतिम तक देखें और अगर मैं चैनल पर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दे ऐसे कृषि संबंधित नई नई जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। तो पहले हम इसमें दिए गए टेक्निकल के बारे में जानते हैं। तो Patang Insecticide का टेक्निकल है tolfenpyrad 15% EC। Insecticide एक एमुल्सिफिएबल कंसंट्रेट के फॉर्म में आता है, मतलब एक तरल लिक्विड के फॉर्म में आता है। पतंग पायराजोल समूह का एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड है जो कि कई तरह के अलग-अलग फसलों में कई तरीके के अलग-अलग कीटों को एक ही साथ में नियंत्रित करता है। Patang Insecticide खास करके हमारे फसल पर संपर्क और पेट क्रिया से कीटों को मारता है। तो किसान भाइयों, जो Patang Insecticide है, जो अन्य कीटनाशक होते हैं, ये उनसे पूरी तरह अलग है। यह एक माइक्रोकॉन्ड्रियल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र इनहिबिटर है जो कीटों के शरीर में या फिर कीटों के शरीर के माइक्रोकॉन्ड्रिया में इलेक्ट्रॉन के प्रक्रिया में हस्तक्षेप करता है, जिससे कीटों की तुरंत मृत्यु हो जाती है। Patang Insecticide कीटों को उनकी सभी अवस्था में बहुत ही प्रभावी नियंत्रण करता है, जैसे कि कीटों के अंडों की अवस्था, बड़े अवस्था या फिर छोटे अवस्था, सभी चरणों में बहुत ही प्रभावी नियंत्रण करता है, जिससे क्या होता है कि कीटों से आगे होने वाले नुकसान से बचा जा सकता है। और Patang Insecticide मादा कीटों के अंडे देने की क्षमता को भी पूरी तरह घटा देता है। Patang Insecticide में हमको एंटी फीडिंग मतलब खाना विरोधी क्रिया भी देखने को मिलता है। इसके खाना विरोधी क्रिया के कारण Patang Insecticide के संपर्क में आने के तुरंत बाद टारगेट कीट खाना छोड़ देते हैं या फिर खाना बंद कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारे फसल पर कीटों का कम नुकसान देखने को मिलता है। Patang Insecticide सभी प्रकार के रस चूसक कीटों को उनकी सभी अवस्था में बहुत ही प्रभावी नियंत्रण करता है, जिसके कारण हमारे फसल पर वायरस का बहुत ही कम संक्रमण देखने को मिलता है। Patang Insecticide हमारे फसल पर चूसने और चबाने वाले कीटों को बहुत ही प्रभावी नियंत्रण करता है। और एक ज़रूरी बात, अगर हम इस इंसेक्टिसाइड को आज प्रिवेंटिव मतलब बीमारी या फिर कीटों के संक्रमण से पहले हम छिड़काव करते हैं, तो ये इंसेक्टिसाइड हमारे फसल पर कीटों को नियंत्रण करने के साथ-साथ कुछ बीमारियों को भी नियंत्रित करता है। और Patang Insecticide को हम आज क्यूरेटिव मतलब कीटों के संक्रमण के बाद भी हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि Patang Insecticide को हम फसल के किन-किन चरणों में छिड़काव कर सकते हैं। तो Patang Insecticide को हम फसल के सभी चरणों में छिड़काव कर सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। अगर बात करें इसके टैंक मिक्स के बारे में, तो Patang Insecticide को हम आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले सभी प्रकार के कीटनाशक, फफूंदनाशक और प्लांट टॉनिक के साथ मिलाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। अब हम इसमें दिए गए रेन फास्टनेस मतलब बरसातीपन के बारे में बात करेंगे। तो किसान भाइयों, Patang Insecticide में हमको कुल 6 घंटे का रेन फास्टनेस देखने को मिलता है, मतलब Patang Insecticide उपयोग के 6 घंटे के पश्चात अगर बारिश होती है तब भी हमको इसका अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो किसान भाइयों, मौसम देखकर इसका उपयोग करें क्योंकि इसमें आपको रेनफास्टनेस जो है बहुत ही कम देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके फसल छिड़काव के बारे में तो Patang Insecticide को हम कपास, पत्ता गोभी, फूल गोभी, भिंडी, मिर्च, करेला, प्याज, आम, जीरा, आलू, मटर के अलावा अन्य अन्य सभी प्रकार के सब्जी वर्गीय फसल, अनाज वर्गीय फसल और फूल फल वाले फसलों में हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। अब हम इसके कीटों के नियंत्रण के बारे में बात करेंगे। तो Patang Insecticide फल छेदक, तना छेदक, डीबीए मिल्ली, caterpillars, mites, bugs, leaf miner, aphid, jassid, thrips, white fly और हॉपर्स को पूरी तरह नियंत्रित करता है। Patang Insecticide को आप अगर आज प्रिवेंटिव के रूप में इस्तेमाल करते हैं तो Patang Insecticide हमारे फसल पर पाउडरी मिल्ड्यू, एंथ्रेक्नोज और ब्लाइट जैसे घातक बीमारियों को संक्रमण करने से रोकता है। अब हम इसके डोज के बारे में बात करेंगे। तो Patang Insecticide को 30 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करें और प्रति एकड़ 150 लीटर पानी में 300 एम एल मिलाकर छिड़काव करें। इससे आपका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और अगर बात करें इसके रिजल्ट टाइम के बारे में तो Patang Insecticide का असर लगभग 15 दिन तक हमारे फसल पर देखने को मिलता है। अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो Patang Insecticide का जो 500 एम एल का पैकिंग है वो आपको 1300 से 1400 रुपये के अंदर मिल जाता है।